Students, welcome back to my channel. आज मैं आपको DAV Class 7 Mathematics के CHAPTER 10 Construction Of Triangle के Worksheet-1 का Solution देने वाला हूं। स्टूडेंट्स, इससे प्रीवियस सारे चैप्टर्स के वीडियोस अपलोड है। यदि आपने वीडियोस को नहीं देखा है तो नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन पे, तो प्लेलिस्ट को आप लोग जरूर से जरूर चेक कर लीजिएगा। तो आज हम लोग इस चैप्टर को शुरू करने वाले हैं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को सबसे पहले क्या करना होगा कि ट्रायंगल के प्रॉपर्टीज़ को याद रखना होगा। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में और प्रीवियस चैप्टर के वीडियो में ट्रायंगल्स के बारे में बताया भी था। ओके, देखिए, एक क्लोज फिगर एक प्लेन में जिनके पास 3 साइड होता है, 3 एंगल्स होता है, उसे ट्रायंगल कहा जाता है। ओके, तीन, तीन एंगल्स का जो सम होता है वो होता है 180 डिग्री। ओके, एक एक्सटीरियर एंगल जो होता है ट्रायंगल का वो उसके अंदर मतलब कि इंटीरियर अपोजिट एंगल्स के दो इंटीरियर अपोजिट एंगल्स के सम के इक्वल होता है एक एक्सटीरियर एंगल ट्रायंगल का। जो सम होता है ट्रायंगल के किसी भी दो साइड का वो उसके थर्ड साइड से हमेशा ग्रेटर होता है। मतलब कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, उसके दो साइड्स ए बी और ए सी दिए गए हैं, तो दो साइड्स जब हम लोग ए बी प्लस ए सी करेंगे तो वो बी सी से हमेशा ज़्यादा ही निकलेगा। ओके, चलिए हम लोग अब देखते हैं यहाँ पे इस चैप्टर में आप लोग इस चीज़ को पढ़ने वाले हैं कि किस प्रकार से एक गिवन मेजरमेंट यदि आपको दिया जाए तो आप लोग किस प्रकार से ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। ओके, उसके लिए हम लोगों को इस चीज़ को याद रखना होगा कि एक ट्रायंगल के पास 6 कंपोनेंट्स होते हैं। 6 कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, तो पहला होता है 3 साइड्स और दूसरा होता है 3 एंगल्स। ठीक है, एक ट्रायंगल को यूनिकली डिटरमाइन किया जा सकता है जब उसके पास थ्री इंडिपेंडेंट, जब उसके 3 इंडिपेंडेंट कंपोनेंट्स नोन हो। ठीक है, एक कंस्ट्र-, मतलब एक ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करने के लिए गिवन मेजर्स के साथ हम लोगों को सबसे पहले एक रफ स्केच बनाना होगा उस, और उसके गिवन मेजर्स को इंडिकेट करना होगा। देखिए, आप कभी भी क-, ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करें, आपको कंस्ट्रक्शन आए चाहे नहीं, जिस, जिस प्रकार का आपको दिया गया है, यदि आप उसका एक रफ स्केच भी तैयार कर दीजिएगा तो आपको उसमें भी कुछ नंबर मिल जाएंगे। इसलिए आप लोग कभी भी ट्रायंगल के कंस्ट्रक्शन में रफ स्केच को बनाना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। ओके, चलिए हम लोग शुरू करते हैं। इसके लिए हम लोग कुछ बेसिक देखेंगे। सबसे पहले देखिए, एक एग्जाम्पल हम लोग को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Construction of a triangle when 3 sides are given. जब 3 साइड्स गिवन रहेंगे तो उस समय हम लोग कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे। जब 3 साइड्स गिवन होंगे तो क्या होता है, जब हम लोग किसी भी, किसी भी ट्रायंगल के 3 साइड्स को प्राप्त कर लेते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं कि वो एस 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 से कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे दो ट्रायंगल्स। उसी प्रकार से जब 3 साइड्स गिवन होंगे तो एग्जाम्पल 1 देखते हैं। यहाँ पे एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना आप लोगों को बनाना है ए बी सी, जिसमें ए बी जो है ये 4.5 सेंटीमीटर होगा। देखिए इसका रफ स्केच यहाँ बनाया गया है। बी सी 5 सेंटीमीटर होगा और सी ए 6 सेंटीमीटर होगा। तो सबसे पहले इसका एक रफ फिगर बनाना होगा। तो देखिए यहाँ पर रफ फिगर बनाया गया है ए बी सी ट्रायंगल का। ओके, अब स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन का क्या क्या स्टेप हुआ इस चीज़ को समझना होगा। सबसे पहले एक हम लोगों को बेस लेना होगा जो कि होगा 5 सेंटीमीटर का बी सी। ओके, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, स्टेप 2 में बी से सेंटर लेंगे और एक रेडियस बनाएंगे फाइव, 4.5 सेंटीमीटर का। और किससे बनाएंगे हम लोग, हम लोग बनाएंगे कम-, कंपास के हेल्प से। ओके, कंपास के हेल्प से।
ये कंपास। ओके, तो आप लोग कभी भी कंस्ट्रक्शन करने बैठे तो कंपास, पेंसिल, रबर ये सब ले करके बैठे। ओके, हम लोगों को सर्कल का एक आर्क बनाना है, आर्क। उसके बाद क्या है स्टेप थ्री, अब सी से हम लोगों को सेंटर लेना है और रेडियस बनाना है सिक्स सेंटीमीटर का। अब एक अनदर आर्क हम लोगों को बनाना है जो कि प्रीवियस आर्क को ए पे इंटरसेक्ट करे। तो अब हम लोगों को क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर देखिए पहले बी से लेकर के फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर यहाँ पर काटा गया, उसके बाद सी से लेकर के फिर यहाँ पर काटा गया। अब दो जहाँ पर काटा उससे हम लोग सी को ऐड कर देंगे और यहाँ पर से एक, एक बी को ऐड कर देंगे और इस पॉइंट का नाम दे देंगे ए। इसी प्रकार से हम लोग सारे ट्रायंगल्स को कंस्ट्रक्ट करेंगे। ओके, तो चलिए हम लोग वर्कशीट नंबर वन देखते हैं। वर्कशीट नंबर वन का पहला क्वेश्चन है, draw a triangle L M N in which L M is equal to five centimetre, M N is equal to five point six centimetre and N L is equal to four point two centimetre. हम लोगों को एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है। ट्रायंगल का नाम है एल एम एन, जिसमें कि एल एम फाइव सेंटीमीटर होगा, M N five point six centimetre होगा और N L four point two centimetre होगा। चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स देखिए Construction Of Triangle के वर्कशीट वन का पहला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। ओके, सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है एल एम एन, जिसका एल एम फाइव सेंटीमीटर होगा, ठीक है, M N five point six centimetre होगा और एन एल फोर पॉइंट two centimetre होगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग इसके लिए एक रफ फिगर बना लेते हैं, रफ स्केच बना लेते हैं। ठीक है, देखिए हम लोग यहाँ पर इसका रफ स्केच बना रहे हैं। ओके, एक रफ स्केच आप लोग इसके लिए ज़रूर बनाइए स्टूडेंट्स, रफ स्केच बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर एक रफ स्केच बनाया है एल एम एन का। ठीक है, सबसे पहले हम लोग को क्या दिया हुआ है, एल एम फाइव सेंटीमीटर है, M N six centi five point six है। ठीक है, अब देखिए हम लोग यहाँ पे एन एल लेंगे सबसे पहले, एन एल यहाँ पे, ठीक है, फोर पॉइंट टू हम लोग एन एल लिए हैं। उसके बाद ये जो साइड देख रहे हैं स्टूडेंट्स आप लोग, इस साइड को हम लोग नाम दे देते हैं एम एन। ठीक है, इसको हम लोग नाम देते हैं एम, ये हो जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का। और ये जो साइड है ये स्टूडेंट्स हमारे पास हो जाएगा फाइव सेंटीमीटर का। देखिए स्टूडेंट्स इस पर आप लोग फिगर में नहीं जाना है, हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, ग्राफ स्केच बनाते हैं, ठीक है, ताकि हम लोग आगे किस प्रकार से बनाएंगे हम लोगों को समझ में आ जाए। ओके, तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को अब आगे देखते हैं। स्टूडेंट्स देखिए हम लोग यहाँ पर इसे आगे सॉल्व करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम लोग नीचे में बनाएंगे एन एल फोर पॉइंट two centimetre का। ओके, एन एल बनाएंगे हम लोग फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर का, तो यहाँ से शुरू करेंगे हम लोग एन एल बनाएंगे, ठीक है, फोर पॉइंट टू यहाँ तक। ये हमारा स्टूडेंट्स, इसका नाम दे देंगे हम लोग एन एल, ये एन और ये एल, ठीक है, एन एल नाम दे देंगे हम लोग इसका, फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर का हो गया। अब हम लोग कंपास में पेंसिल को घुसाएंगे, ठीक है, और अब हम लोग यहाँ पर से आर्क काटेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोगों को हमेशा ध्यान में रखना है स्टूडेंट्स, क्योंकि जो मेजर दिया होगा उसे हम लोग स्केल से पहले नापेंगे। किस प्रकार से नापेंगे, पहला तो हम लोग इस प्रकार से स्केल को रख के इस प्रकार से जो भी मेजर दिया गया है इसे हम लोग नाप लेंगे, या तो क्या है कि हम लोग यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। तो लाइन क्या है, एल एम है, हम लोगों ने यहाँ पे एन एल ड्रॉ किया है। अभी रुक जाइए, हम लोगों ने यहाँ पे एन एल ड्रॉ किया है, तो हम लोग यहाँ पर एल एम, एल एम का मीजर क्या है, फाइव सेंटीमीटर, तो हम लोग यहाँ पर फाइव सेंटीमीटर मीजर कर लेंगे।
तो यहाँ से यहाँ तक आता है फाइव सेंटीमीटर। ओके, तो एल एम मैंने क्या बोला, एल एम बोला, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। इसे हम लोग यहाँ पर से इस प्रकार से काटेंगे। समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स? देखिए हम लोगों ने यहाँ पर ऐसे रखा और यहाँ पर से अर्क काटा। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या है, एक और साइड जो दिया हुआ है वो है एम एन। एम एन, अब हम लोग ऊपर में फिर से एक बार एम काटेंगे, इससे नहीं होगा स्टूडेंट्स। ये हम लोग यहाँ कहाँ ज्वाइन करेंगे, एक पॉइंट हम लोग वहाँ मिलना चाहिए जिससे हम लोग ज्वाइन कर पाए। ठीक है, हम लोग एन पे रखेंगे। अब एन कितना, एम एन कितना है, एम एन है फाइव पॉइंट सिक्स, तो हम लोगों ने फाइव लिया था, यहाँ से सिक्स यहाँ बढ़ा देंगे और इस कंपास को हम लोग थोड़ा बड़ा कर लेंगे। ठीक है, ये ऐसा। अब हम लोग यहाँ पर रखेंगे, हम लोग ने यहाँ पर रखे, यहाँ काटा, अब हम लोग यहाँ पर रखेंगे और इसे ऐसे काटेंगे। देखिए ये हमारा छोटा पड़ गया, थोड़ा बड़ा हम लोग काटेंगे। ये आप लोगों को बिल्कुल आर्क को थोड़ा बड़ा काटना होगा। ठीक है, ये फाइव सेंटीमीटर हम लोगों ने काटा था, हम लोग इसे यहाँ पर रख के इसको एक्सटेंड कर देंगे आगे। कोशिश कीजिएगा कि एक्सटेंड ना हो, क्योंकि हम लोगों को कभी भी रिपीट नहीं करना चाहिए, लेकिन यदि ऐसा हो तो आप रिपीट कर सकते हैं। अब क्या कर सकते हैं, हम लोग इसे यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे, इसे हम लोग इस प्रकार से ज्वाइन कर देंगे। देखिए ओके, ये तो देखिए स्टूडेंट्स, ये हमारा जो कंस्ट्रक्शन था इस ट्रायंगल का, ये फर्स्ट क्वेश्चन इसी प्रकार से हमारा सॉल्व हो गया। इसी प्रकार से हम लोग इसे बनाएंगे। हम लोगों ने नीचे में क्या लिया, यहाँ पे नीचे में हम लोगों ने लिया एल एन एल लिया, ठीक है, एन एल, तो ये था फोर पॉइंट टू। अब हम लोगों ने यहाँ पे एम पॉइंट काटा, ये हो गया हमारा पॉइंट एम, इसे हम लोग ज्वाइन कर दिए। तो एम एन, एम एन इस चीज़ का आप यहाँ लोग लिखना है बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो एम एन यहाँ पर फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का हो गया। अब आप लोग यहाँ पर क्या कीजिएगा, पेन लीजिएगा, पेन से यहाँ पर लिख दीजिएगा। ठीक है, पेन से आप लोग यहाँ पर ये देखिए स्टूडेंट्स, रफ फिगर के प्रकार के लिए नहीं बनेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, उससे वो यहाँ पर फैक्टर नहीं है, आपका कंस्ट्रक्शन बिल्कुल भी सही होना चाहिए। ठीक है, हम लोगों ने वही चीज़ यहाँ पर किया जिस प्रकार से हम लोगों ने इस रफ फिगर में बनाया था। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जो जो मीजर हम लोगों को यहाँ पर दिया गया तो उसे हम लोग लिख देंगे। तो फोर पॉइंट टू हम लोगों ने यहाँ पर बताया, एक है हमारे पास फोर पॉइंट टू, एक है, अ, फाइव पॉइंट सिक्स और ये एक है फाइव सेंटीमीटर। तो हम लोग यहाँ पर इसे अब लिख देते हैं। सबसे पहले एम एन, एम एन क्या है, फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का एम एन, ठीक है। उसी प्रकार से एम एल, एल एम बोल सकते हैं हम लोग उसे, एल एम फाइव पॉइंट सेंटीमीटर का है और एन एल ये हमारा थर्ड साइड हो गया फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर का। ये देखिए स्टूडेंट्स, इसी प्रकार से हम लोग आगे के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में बोला गया है construct sorry draw a triangle D E F such that D E is equal to D F is equal to four centimetre, E F is equal to six centimetre. देखिए हम लोगों को एक ट्रायंगल डी ई एफ बनाना है, इस प्रकार से बनाना है कि डी ई और डी एफ दोनों इक्वल होंगे, ठीक है, और डी ई और डी एफ का मेजर होगा फोर सेंटीमीटर और ई एफ होगा सिक्स सेंटीमीटर। और उसके बाद क्या करना, आगे भी है क्वेश्चन में कि हम लोगों को ई और एफ को मेजर करना है। चलिए हम लोग इसे अब सॉल्व करते हैं कॉपी में। स्टूडेंट्स देखिए क्वेश्चन नंबर टू हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। ओके, सबसे पहले हम लोग इसके लिए एक रफ स्केच बनाएंगे। ओके, हम लोग इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक रफ स्केच बनाएंगे। ओके, तो रफ स्केच हमारा कैसा भी हो सकता है। सबसे पहली बात कि दो साइड्स इक्वल है। ओके, दो साइड्स क्या दिए गए हैं ट्रायंगल्स के कि वो इक्वल है। जब किसी ट्रायंगल के दो साइड्स इक्वल होते हैं तो हम लोग क्या जानते हैं, कि वो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है और आइसोसेलेस ट्रायंगल के जब दो साइड्स इक्वल होते हैं तो उसके अपोजिट एंगल्स वो भी इक्वल होते हैं। मतलब कि हम लोगों को एंगल ई और एंगल एफ को मेजर करना है तो एंगल ई और एंगल एफ का जो मेजर आएगा वो दोनों का सेम आएगा, ठीक है। यदि एंगल ई का 60 डिग्री आएगा तो एंगल एफ का भी 60 डिग्री आएगा, एंगल ई का 50 डिग्री आएगा तो एंगल एफ का भी 50 डिग्री आएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसे कंस्ट्रक्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग एक बेस लेंगे ई एफ, ओके, बेस हम लोग ई एफ लेंगे। देखिए यहाँ पर स्टूडेंट्स, देखिए हम लोग यहाँ पर बेस ले रहे हैं ई एफ, ठीक है। बेस ई एफ हम लोगों ने लिया यहाँ पर 6 सेंटीमीटर का। अब जब बेस ई एफ हम लोग 6 सेंटीमीटर का लिए तो उसके आगे हम लोग यहाँ पर लिख देंगे सबसे पहले ई एफ क्या है, ई एफ का मेजर 6 सेंटीमीटर है। अब हम लोग क्या करेंगे, डी ई और डी एफ लेंगे, ठीक है। तो डी ई यहाँ पे हम लोग फोर एक है, डी ई जो है 4 सेंटीमीटर का, तो हम लोग यहाँ पर एक 4 सेंटीमीटर का लाइन खींच लेते हैं। सबसे सिंपल यही होगा स्टूडेंट, एक 4 सेंटीमीटर आप लोग लाइन खींच लीजिए, उसके बाद उसमें कंपास को मिला करके आप लोग वहाँ पर एक आर्क ड्रॉ कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर जैसे मेजर करेंगे कि हाँ ये इतना दूर तक आया। अब हम लोग यहाँ से एक यहाँ ऐसे कट करेंगे, इतना थोड़ा सा लंबा करने पर अच्छा रहेगा स्टूडेंट्स। उसके बाद हम लोग यहाँ पर से इस जगह पे रख करके एक बार ऐसे करेंगे, ठीक है। आया समझ में स्टूडेंट्स, हैंड आ जाए तो ऐसे ही होगा, ठीक है, आप लोगों को समझ समझना होगा। अब ये हम लोग यहाँ पर से इसे मिला देंगे, ठीक है। अब ये जो पॉइंट यहाँ पर कटा स्टूडेंट, इसका नाम दे देंगे हम लोग डी ई, सॉरी डी, ठीक है। अब देखिए डी हमारा हो गया। अब हम लोग यहाँ पर लिख देंगे कि डी कितना है, और वो थोड़ा सा एक्सटेंड हो गया स्टूडेंट, इसे आप लोग हैंडल कर लीजिएगा। तो ये भी हमारे स्टूडेंट्स 4 सेंटीमीटर का आया और ये भी हमारे स्टूडेंट्स आया 4 सेंटीमीटर का। अब बात आती है इसको मेज़र करना है, तो इसको हम लोग मेज़र कैसे करेंगे। चलिए हम लोग इसको यहाँ पर प्रोटेक्टर के हेल्प से मेज़र करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, इसका हिंदी में चांद बोला जाता है, ठीक है। हम लोग इसे, हाँ, तो देखते हैं स्टूडेंट्स ये कितना मेज़र आता है इसका। देखिए स्टूडेंट्स एक दो पॉइंट ये हिलेगा, ठीक है, कि आप लोग जब बनाएंगे तो एक दो पॉइंट ये हिलेगा, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। 40, 41, 42, 43, 1 2 3। स्टूडेंट्स मेरे पास ये 43 डिग्री का आ रहा है, 43 डिग्री, और ये भी स्टूडेंट्स आएगा 43 डिग्री का। चलिए इसको भी हम लोग करके देख लेते हैं, लेकिन ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो इसका ही 43 डिग्री आएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, ये भी बिल्कुल 43 डिग्री ही आ रहा है, ठीक है। अब हम लोग इसे यहाँ पर स्टूडेंट्स लिखेंगे। क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, आप चाहें तो, अ, स्टेप्स भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर स्टेप्स को नहीं लिखूंगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे D is equal to 4 centimetre, उसके बाद डी एफ is equal to 4 centimetre, दो साइड्स इक्वल है, और E F is equal to 6 centimetre. अब हम लोग इसे यहाँ पर लिखेंगे आगे, एंगल ई और एंगल एफ हम लोगों को मेजर करना है, तो angle E is equal to angle F लिख देंगे is equal to 43 degree. इसमें आप लोगों को 43 डिग्री आना चाहिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, बस आप लोगों को यहाँ पर इस चीज़ को समझना है कि ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है, क्योंकि इसके दो साइड्स इक्वल बताए गए हैं, डी ई और डी एफ। अब देखते हैं question number third, draw an equilateral triangle one of whose side is length of 5 centimetre. हम लोगों को इक्विलेटरल ट्रायंगल ड्रॉ करना है जिसके एक साइड का लेंथ दिया गया 5 सेंटीमीटर। हम लोग इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या जानते हैं, उसके सारे साइड्स इक्वल होते हैं, उसके सारे एंगल्स भी इक्वल होते हैं, है ना। तो, तो जब एक साइड का हम लोग को दे दिया गया 5 सेंटीमीटर, तो हम लोग उसके, आ, दूसरे साइज का भी, मतलब कि दूसरे साइज भी उसके क्या होंगे, 5 5 सेंटीमीटर के ही होंगे, है ना। तो इसका हम लोग एक रफ स्केच बना लेते हैं, ठीक है। रफ स्केच हम लोग यहाँ पर इसका बना लेंगे। हम लोग इसे यहाँ तक एक्सटेंड कर देते हैं स्टूडेंट्स, आप लोग इसको हेल्प स्केल के हेल्प से बनाइएगा, ठीक है। अच्छा, ट्रायंगल का नाम नहीं दिया गया, तो हम लोग इसे एबीसी ले लेते हैं, ट्रायंगल एबीसी। एक साइड 6 सेंटीमीटर इसे ले लेते हैं। इक्विलेटरल ट्रायंगल में हम लोग जानते हैं कि 6 सेंटीमीटर का ये भी हो जाएगा और 6 सेंटीमीटर का ये भी हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे इन ए या in an, sorry, in an equilateral triangle we know that all sides are equal. Equilateral triangle में हम लोग ये चीज़ जानते हैं कि सारे साइड्स इक्वल होते हैं, ऑल साइड्स आर इक्वल, ठीक है। अब देखिए हम लोग इसे कंस्ट्रक्ट करेंगे। ओ सॉरी, ये 5 है स्टूडेंट्स, यहाँ 5 दिया गया है बुक में। ओके, मैंने 6 लिख दिया, 5 होगा, आप लोग 5 कर लीजिए, ठीक है, ये 5 होगा। अब हम लोग कैसे पहले क्या करेंगे, किसी भी ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम लोग नीचे एक बेस लेंगे, है ना। तो हम लोग यहाँ पर एक बेस लेंगे स्टूडेंट्स। देखिए हम लोग यहाँ पर बेस लेंगे 5 सेंटीमीटर का। स्टूडेंट्स एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, जब भी आप ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करें कॉपी में ना, तो आप लोग एक चीज़ का ध्यान दें कि आप लोग बिल्कुल लाइन में कंस्ट्रक्ट ना करें, जो कॉपी का लाइन दिया जाता है उसमें आप लोग बिल्कुल भी कंस्ट्रक्ट ना करें, ठीक है। इससे आप लोगों को इनकन्वीनियंस होगा। स्टूडेंट्स तो लाइन एक्सटेंड हो गया, आप लोगों को समझना होगा, ओके। अब देखिए, अब इतना हो गया। अब हम लोग यहाँ पर से 5 सेंटीमीटर हो गया हमारा 5 सेंटीमीटर। जब हम लोग अब क्या करें, एक लाइन हम लोग यहाँ पर ड्रॉ नहीं करेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ ले लेंगे, लिख देंगे सीधा बी सी। बी सी हमारे पास स्टूडेंट्स है 5 सेंटीमीटर का। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम लोग लिख देंगे 5 सेंटीमीटर। अब हम लोग इसे यहाँ पर से मेजर करेंगे इतना दूर, ठीक है, सी तक हम लोग इसे मेजर करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, ये इतना आया है। अब हम लोग यहाँ पर से एक आर्क यहाँ काटेंगे और यहाँ पर रख करके हम लोग एक आर्क इसका यहाँ काटेंगे, ठीक है। देखिए थोड़ा सा छूट छूट गया, हाँ ठीक है। स्टूडेंट्स देखिए, थोड़ा सा हम लोग को नीचे से लेना चाहिए था, मैंने थोड़ा सा ऊपर से ले लिया। कॉपी में यही दिक्कत है स्टूडेंट्स, अब देखिए हम लोग यहाँ पर स्केल को रखेंगे अच्छी तरीके से। आप लोगों को लाइन ड्रॉ करते हैं समय हमेशा ध्यान रखना होगा कि लाइन एक्सटेंड नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारा कटा है, दो आर्क यहाँ पर इंटरसेक्ट हुए एक पॉइंट पे, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर ए, यहाँ पर नाम दे देंगे ए। अब देखिए अब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट्स, जब भी आप ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करें तो उसके बाद लिखना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी सिक्स सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर का होगा। अब क्या हो गया, फाइव सेंटीमीटर के बाद मैं सिक्स सेंटीमीटर बोल रहा हूँ, ओके फाइव सेंटीमीटर का होगा। तो A B is equal to B C is equal to A C is equal to five centimetre, ठीक है। हमारे पास सारा स्टूडेंट्स फाइव सेंटीमीटर का ही आएगा क्योंकि ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। स्टूडेंट्स देखिए हम लोग यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। ओके देखिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर एक रफ स्केच बनाना होगा, ठीक है, रफ फिगर बनाना होगा। तो हम लोग यहाँ पर सबसे पहले बेस ले लेंगे। ओके बेस हम लोग ले लेंगे फोर सेंटीमीटर का, बेस हम लोग ले लेंगे फोर सेंटीमीटर का, थ्री सेंटीमीटर का हम लोग ले लेंगे ये, और इसका हाइपोटेनस हम लोग ले लेंगे फाइव सेंटीमीटर का। ओके ये हाइपोटेनस हो जाएगा स्टूडेंट फाइव सेंटीमीटर का, ये हो जाएगा थ्री सेंटीमीटर का, और ये जो बेस है ये हो जाएगा फोर सेंटीमीटर का। ओके अब ट्रायंगल का नाम दिया गया है, ट्रायंगल का नाम दिया गया है पी क्यू आर, ठीक है, पी क्यू आर हम लोगों को ट्रायंगल का नाम दिया गया है। इसके साथ साथ हम लोगों को इस क्वेश्चन में साइड पी क्यू का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी ड्रॉ करना है। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं यहाँ पर। अब देखिए सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि हम लोग एक बेस लेंगे फोर सेंटीमीटर का। स्टूडेंट्स देखिए हम लोगों ने बेस ले लिया है क्यू आर फोर सेंटीमीटर का। ओके अब देखिए हम लोग एक है थ्री सेंटीमीटर का बनाना हम लोगों को लाइन, और एक हम लाइन बना, एक साइड बनाना है फाइव सेंटीमीटर का। तो हम लोग यहाँ पर से थ्री सेंटीमीटर मेजर कर लेंगे और यहाँ पर से फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो फाइव यहाँ है और थ्री यहाँ है, ठीक है। तो देखिए हम लोग यहाँ पर थ्री, थ्री सेंटीमीटर का लाइन मेजर करते हैं, ये यहाँ आया, ठीक है। अब हम लोग क्यू पे रख करके इसे यहाँ पर एस काटेंगे और हम लोग इसे फुल अप काटेंगे फाइव सेंटीमीटर का। ओके यहाँ पर रख के हम लोग इसे इस प्रकार से काटेंगे। अब देखिए हम लोगों का थ्री सेंटीमीटर का लाइन थोड़ा छोटा, आर्क थोड़ा छोटा पड़ गया, तो फिर से हम लोग यहाँ पर रखेंगे और इसको यहाँ तक एक्सटेंड करेंगे। ये ऐसा होना तो नहीं चाहिए स्टूडेंट, क्या करूँ, हो जाता है, आप लोगों से नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग इसे ज्वाइन कर देंगे, पी हम लोग इसका नाम दे देंगे। अब देखिए हम लोग इसको यहाँ पर से ऐसे ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो R Q sorry R P, P R मतलब हमारा हो गया फाइव सेंटीमीटर का, और ये स्टूडेंट्स हमारा हो गया थ्री सेंटीमीटर का। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे P Q is equal to three centimetre. रुकिए अभी हम लोगों को और भी इसमें कंस्ट्रक्ट करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है, ठीक है। पहले इस चीज़ को लिखिए Q R is equal to four centimetre और P R is equal to five centimetre, ठीक है, फाइव सेंटीमीटर। अब हम लोगों को क्या करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। ओके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, अब देखिए स्टूडेंट्स, हम लोग परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएंगे। इस चीज़ को आपको समझना होगा कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनता कैसे है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रखेंगे, ठीक है। हम लोगों को इसका हाफ नहीं ढूंढना है, हाफ से ज़्यादा, ठीक है। मान लीजिए इसका हाफ यहाँ पे आएगा तो हम लोग इसे हल्का थोड़ा ज़्यादा रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे इतना रखें हम लोग। अब हम लोग एक आर्क बनाएंगे, एक ऊपर बनाएंगे और एक नीचे बनाएंगे। एक आर्क यहाँ बनाए और एक आर्क हम लोगों ने यहाँ बनाया। देखिए कैसे बनाया, एक आर्क हम लोग वहाँ बनाया, उसके बाद एक आर्क हम लोगों ने यहाँ बनाया। अब हम लोग क्यू को सेंटर रखेंगे, उसके बाद एक हम लोग यहाँ बनाएंगे फिर से, ठीक है, और एक हम लोग यहाँ बनाएंगे। अब हम लोग इसको ये जहाँ कटा और ये जहाँ कटा, ठीक है, इंटरसेक्शन पॉइंट को हम लोग जोड़ देंगे। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी हमारे पास बन करके तैयार हो चुका है। ओके, हम लोग इसे डॉटेड लाइन में करेंगे, डॉटेड लाइन में करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब हमारा जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ये भी बन के तैयार हो गया। तो पी क्यू आर हम लोग इसका नाम दे देंगे पी क्यू आर एस, ठीक है, और इसका नाम दे देंगे टी। देखिए यही हुआ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अब आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर सही है कि नहीं, इसको कैसे मेजर कर सकते हैं। देखिए जब हम लोगों ने इसे बाइसेक्ट किया तो ये टोटल कितने का था, ध्यान में लाइए क्यू आर हमारा फोर सेंटीमीटर में का था। तो क्यू आर जो फोर सेंटीमीटर का था उसे हम लोग बाइसेक्ट करेंगे तो जहाँ पर से लाइन उस बेस को काटेगा, जहाँ पर कटेगा वो दोनों आपस में हाफ हाफ डिवाइड हो जाएंगे, मतलब कि फोर एक हो जाएगा टू और एक दूसरा हो जाएगा टू। देखिए ये आप मेजर कीजिएगा तो ये आएगा टू और इसको आप मेजर कीजिएगा तो ये भी आएगा स्टूडेंट्स टू। ओके, इससे आप लोग ये पता कर सकते हैं कि हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर सही है कि नहीं। और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो है ये एक साइड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए question number five, is it possible to construct a triangle whose sides are three centimetre, six point one centimetre and two centimetre. Question में पूछा जा रहा है कि क्या ये पॉसिबल है कि एक ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट किया जा सके जिसका साइज है थ्री सेंटीमीटर, सिक्स पॉइंट वन सेंटीमीटर और टू पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। देखिए चलिए हम लोग इसे अब क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करते हैं, पता करते हैं कि पॉसिबल होगा कि नहीं होगा। स्टूडेंट्स हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग यहाँ पर किसी ट्रायंगल को ड्रॉ नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पर किसी प्रकार का कोई ट्रायंगल ड्रॉ नहीं करेंगे। आप चाहें तो इसका आंसर दो लाइन में भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको समझा दे रहा हूँ ताकि आगे आपकी कोई भी क्वेश्चन ऐसे आए तो आप लोग उसे मिस नहीं कर पाएँ, आप लोग उसका ईजी सॉल्यूशन कर पाएँ, ठीक है। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम लोग ए बी सी में इसे डिवाइड कर ले रहे हैं, ठीक है। एक साइड ए बी, एक साइड बी सी और एक साइड हमारे पास हो जाएगा स्टूडेंट सी ए, ठीक है। A B C, A B C, ठीक है। एक हमारे पास ए बी, एक हो जाएगा बी सी और एक हो जाएगा सी ए, या हम लोग इसे A B A C sorry हाँ ए सी बोल सकते हैं। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर जो ए बी साइड है इसे रखेंगे थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, थ्री सेंटीमीटर। बी सी साइड को हम लोग उसी प्रकार से रख लेंगे सिक्स पॉइंट वन सेंटीमीटर और सी ए साइड को हम लोग रख लेंगे टू पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। हम लोग क्या जानते हैं स्टूडेंट कि जब दो साइड का सम किया जाता है, मतलब कि A B plus B C जब किया जाता है तो ये सी ए से बड़ा होना चाहिए, तब वो ट्रायंगल्स के लिए, तब वो एक ट्रायंगल का साइड हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग इस, इस फॉर्मूला को यहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है, A B plus B C, ठीक है, वो बड़ा होना चाहिए। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पर A B plus B C बड़ा होगा कि नहीं होगा, तो three point three plus six point one greater ही होगा सी ए से, मतलब ए सी से ग्रेटर होगा, क्योंकि ये हो जाएगा नाइन और सी ए हमारे पास है टू पॉइंट सिक्स। तो पहला कंडीशन तो ये हो गया स्टूडेंट्स। सेकंड देखते हैं क्या है। सेकंड में हम लोग क्या करेंगे, B C plus C A करेंगे। B C plus C A ये बड़ा होना चाहिए, तो बी सी देखते हैं क्या है, सिक्स पॉइंट वन है और सी ए हमारे पास है स्टूडेंट्स टू पॉइंट सिक्स, तो ये भी स्टूडेंट्स बड़ा ही होगा थ्री सेंटीमीटर से, ओके, ठीक है, तो ये थ्री सेंटीमीटर से बड़ा होगा। अब नेक्स्ट हम लोग, ये भी हमारा हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं A B plus C A, ठीक है, A B side plus C A side ये बड़ा होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, बड़ा है नहीं। अब देखिए कैसे बड़ा नहीं है, ए बी कितना है, थ्री है, plus C A two point six है, ठीक है, तो ये बड़ा नहीं है स्टूडेंट्स, ठीक है, यहाँ पर ये बड़ा हो जा रहा है, क्या है वो साइड सिक्स पॉइंट वन है और इससे भी बड़ा हो जाएगा सिक्स पॉइंट वन, ठीक है, सिक्स पॉइंट वन नहीं लिखेंगे, यहाँ बीस लिख देंगे। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे दिस। अब ये जो स्टेटमेंट है इतना भी आप लिख देंगे स्टूडेंट्स तो आपको सही हो जाएगा, लेकिन अब इतना बना दीजिएगा तो जो कॉपी चेक करते टीचर्स उन्हें ये समझ में आ जाएगा कि आपको नॉलेज है इस क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, ठीक है। हम लोग यहाँ पर लिखेंगे दिस इज नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। आप नो भी लिख सकते हैं, लेकिन ये बस एक लाइन में आप लिख सकते हैं, मैं दो लाइन बोल रहा हूँ, आप एक लाइन में लिख सकते हैं, या फिर आप ये भी लिख सकते हैं कि this triangle is not possible because sum of two side is less than the third side, okay, ये भी आप लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स है draw a triangle P Q R in which P Q is equal to seven centimetre, Q R is equal to three centimetre, R P is equal to four centimetre. Is the construction of triangle possible? बोला जा रहा है कि हम लोग कोई कंस्ट्रक्शन करना ट्रायंगल का जिसका पी क्यू आर नाम है, उसमें पी क्यू सेवन सेंटीमीटर हो, क्यू आर थ्री सेंटीमीटर हो, आर पी फोर सेंटीमीटर हो, क्या ये कंस्ट्रक्शन ट्रायंगल का पॉसिबल है? तो स्टूडेंट्स देखिए आ, हम लोग यहाँ पर इसको भी सॉल्व करेंगे क्योंकि पॉसिबल है कि नहीं, यहाँ पर क्वेश्चन में यही दे दिया गया है, तो हम लोग इस चीज़ को समझेंगे कि पॉसिबल होगा कि नहीं होगा। देखिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, पी क्यू हमारे पास दिया हुआ है सेवन, ठीक है, उसी प्रकार से नेक्स्ट दिया गया है Q R three, Q R three दिया गया है, और एक लास्ट है आर पी या पी आर हम लोग उसे बोलते हैं, ठीक है, फोर सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, हम लोग क्या जानते हैं, P Q plus Q R ये बड़ा होना चाहिए और ये बड़ा होगा भी पी आर से, क्योंकि seven plus three is greater than four. उसके बाद नेक्स्ट क्या है होना चाहिए, होना चाहिए हमारे पास क्यू आर, जो साइड क्यू आर है उसमें जब पी आर को प्लस किया जाए तो Q R plus P R ये भी बड़ा होना चाहिए। तो क्यू आर क्या है, थ्री है प्लस फोर है, लेकिन ये इक्वल टू हो जाएगा पी क्यू के। ओहो, हम लोगों ने क्या पढ़ा था, हम लोगों ने पढ़ा था कि जब दो साइज को उनका सम किया जाए, किसी ट्रायंगल का दो साइड का सम किया जाए, वो थर्ड साइड से बड़ा होना चाहिए, ना वो छोटा होना चाहिए, ना वो इक्वल टू होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे नो, हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन में क्या है, is the construction of the triangle possible, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे no the construction of triangle is not possible, no the construction is not possible, no the construction of triangle, students मैं ट्रायंगल का सिंबल बना दे रहा हूँ, ठीक है, आप लोग ट्रायंगल लिख लीजिएगा। No the construction of triangle is not possible because, ठीक है, because sum of two sides is equal to, because sum of two sides, sum of two sides is equal to third side, not greater, greater नहीं है वो थर्ड साइड के सम से, ठीक है। तो देखिए हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन हमारा स्टूडेंट सॉल्व हो गया, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन और फिफ्थ क्वेश्चन में कंस्ट्रक्शन पॉसिबल नहीं था, ओके। तो वर्कशीट नंबर वन हमारा इसी के साथ पूरा सॉल्व हो गया स्टूडेंट्स, ओके। मैंने आपको एक ही दिन पूरा Worksheet-1 सॉल्व करवा दिया, वो भी अच्छे तरीके से, कहाँ कंस्ट्रक्शन होगा कहाँ नहीं होगा। मैंने आपको ये बताया कि आप किस प्रकार से लाइन को मेजर करके और काट सकते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हमारा Solution Video कंप्लीट हो गया, ओके। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लोगों लाइक कर दीजिए, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके और प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे एजुकेशनल वीडियोस लाता रहता हूँ। और इसमें तो लोग प्रीवियस चैप्टर के वीडियोस को भी जरूर से जरूर देख लीजिएगा, आपने नहीं देखा है तो, ओके। और स्टूडेंट्स मैं आपको एक एक बात और बता देना चाहता हूँ कि आपको इस चैनल पे अदर्स वे के वीडियोस भी मिल जाएंगे, जैसे कि science, S S T, Hindi, English, okay, सभी का प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो आप लोग एक बार चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को जरूर से जरूर विजिट कीजिएगा, वहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट के सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, ओके। स्टूडेंट्स वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक आपने मेरे सेकंड चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल का नाम है कलेक्शन ऑफ स्टडी, तो उसे भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, ओके। एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए, ओके। वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, और अदर्स के वीडियोस को भी आप लोग जरूर से जरूर देख लीजिएगा। हर एक सब्जेक्ट का explanation and solution video upload है। Thanks for watching.